अगर आपका Pan Card खो गया है और आपके पास आपका पैन नंबर भी नहीं है और कोई भी फोटोकॉपी नहीं है तो कैसे आप अपने खोए हुए Pan Card को पा सकते हैं, इस वीडियो में आप सीखने वाले हैं। अगर आपका Pan Card गुम हो जाता है तो आपको एक न्यू Pan Card के लिए अप्लाई नहीं करना है, क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं तो गवर्नमेंट की तरफ से आपके ऊपर टेन थाउजेंड रुपीज का फाइन लगाया जाएगा। क्योंकि दोस्तों अगर आप एक न्यू Pan Card के लिए अप्लाई करते हैं तो आपका खोया हुआ Pan Card भी अभी एक्टिव है, ऐसे में आपके दो पैन नंबर जारी हो जाएंगे और आपके ऊपर पेनल्टी गवर्नमेंट की तरफ से लगाई जाएगी। तो ऐसे में जो है आपको अपने पुराने खोए हुए पैन नंबर को ही फाइंड करना है और उसे जो है आप अपने घर तक मंगवा सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको चार ऐसे तरीके बताने वाला हूं जिनसे आप अपने खोए हुए Pan Card को पा सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों जो चार मेथड्स मैं आपको दिखाने वाला हूं वो सेम आप अपने Mobile में भी कर सकते हैं। फर्स्ट मेथड, आपको income tax dot G O V dot in की ऑफिशियल साइट पे आ जाना है। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। इस पेज पे आने के बाद आपको क्विक लिंक्स में बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे। आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, यहाँ पे आपको नो टैन डिटेल्स का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे आपको अपनी टैन डिटेल्स एंटर करनी है। आपको सिंपल कैटेगरी ऑफ डिडक्टर में यहाँ पे इंडिविजुअल को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद नेम ऑफ डिडक्टर में आपको अपना नेम एंटर कर देना है। उसके बाद आपको अपनी स्टेट सेलेक्ट कर लेनी है। उसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर कर देना है और कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पे एंटर करना है और वैलिडेट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन होगा। यहाँ पे आपको नेम ऑफ डिडक्टर में नेम्स देखने को मिल जाएंगे एंड सिटी में सिटी देखने को मिलेगी। दोस्तों यहाँ पे आपको अपनी सिटी फाइंड करनी है कि किस सिटी में आप यहाँ पे रहते हैं, वो आप यहाँ पे फाइंड कीजिए एंड उसके बाद आप अपने नेम के फर्स्ट एंड लास्ट के टू अल्फाबेट्स यहाँ पे चेक कीजिए। अगर आपके फर्स्ट के एंड लास्ट के टू अल्फाबेट्स मैच कर रहे हैं तो आप उस पर क्लिक करके अपनी टेन डिटेल्स जान सकते हैं। अगर आपके नेम के अल्फाबेट्स यहाँ पे मैच नहीं हो रहे हैं तो आप यहाँ पे आइटम्स पर पेज में यहाँ पे 50 कर दीजिए, आपको और भी नेम यहाँ पे शो हो जाएंगे एंड जो भी आपका नेम होगा सिंपल आप उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपकी बेसिक डिटेल्स आपको देखने को मिलेगी। PAN number, category of deductor, name, address, PAN number और एओ डिटेल्स देखने को मिलेंगी। दोस्तों यहाँ से आप अपना पैन नंबर जान सकते हैं, लेकिन अगर आपका नेम यहाँ पे नहीं है नेम ऑफ डिडक्टर में, तो ऐसे में जो है आप नेक्स्ट मेथड को यूज कर सकते हैं। सेकंड मेथड, आपको इनकम टैक्स की इसी पेज पे आना है। उसके बाद आपको क्विक लिंक्स में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा इंस्टेंट ई पैन का, आपको इस पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पेज ओपन होगा। यहाँ पे आपको चेक स्टेटस डाउनलोड पैन के नीचे कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर एंटर करना है और कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो आपके Aadhaar Card के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक्ड होगा उस पर एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पे एंटर करना है और कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
नेक्स्ट पेज पे आपको view e PAN, download e PAN का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ से आप अपने ई पैन कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। सिंपल आप डाउनलोड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल या फिर लैपटॉप में ये डाउनलोड हो जाएगी। जैसे ही इस फाइल को आप ओपन करेंगे ई पैन को, तो यहाँ से आपसे पासवर्ड पूछा जाएगा, तो आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे एंटर कर देनी है और आपका ई पैन जो है यहाँ पे ओपन हो जाएगा और आपको आपका पैन नंबर यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। दोस्तों अगर सेकेंड मेथड भी आपके लिए वर्क नहीं करता है तो आप थर्ड मेथड को यूज कर सकते हैं। थर्ड मेथड, दोस्तों जब आप अपना ई पैन कार्ड बनाते हैं या फिर आप जब अपने पैन कार्ड के लिए अप्लाई करते हैं एनएसडीएल की साइट से या फिर यूटीआई की साइट से, तो किसी भी तरीके से आप जो है जब अप्लाई करते हैं अपने पैन कार्ड के लिए तो वहां पे आपको एक्नॉलेजमेंट नंबर मिलता है, जिससे कि आप अपने पैन कार्ड को ट्रैक कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपने अपना वो एक्नॉलेजमेंट नंबर सेव करके रखा हुआ है अपने पास, तो उससे भी आप जो है अपने पैन कार्ड का नंबर जो है जान सकते हैं। आपको यहाँ पे डाउनलोड ई पैन कार्ड के पेज पे आ जाना है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों यहाँ पे जो है आप अपना एक्नॉलेजमेंट नंबर एंटर करेंगे, उसके बाद मंथ ऑफ बर्थ एंटर करेंगे और ईयर ऑफ बर्थ एंटर करेंगे एंड उसके बाद नीचे आपको यहाँ पे कैप्चा कोड को नीचे एंटर करना है और सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो आपकी डिटेल्स जो है आपको देखने को मिलेंगे। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, वो ओटीपी सेंड करने के बाद आप अपना ई पैन कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं एक्नॉलेजमेंट नंबर से भी। अगर आपके पास एक्नॉलेजमेंट नंबर नहीं है, यानी कि आप जो है ये तीन मेथड से जो है अपना पैन नंबर नहीं फाइंड कर पा रहे हैं, तो ऐसे में फोर्थ मेथड जो है वो हंड्रेड परसेंट यहाँ पे वर्क करता है। तो चलिए वो जानते हैं। दोस्तों उसके लिए आपको इसी पेज पे आ जाना है income tax dot G O V dot in की साइट पे एंड उसके बाद आपको यहाँ पे सबसे नीचे जाना है, यहाँ पे स्क्रॉल डाउन नीचे करना है एंड यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा कॉन्टैक्ट अस का। यहाँ पे आपको हेल्प डेस्क नंबर के ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड दोस्तों उसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा आयकर संपर्क केंद्र। तो यहाँ पे जो है आपको एक नंबर देखने को मिलेगा one eight double zero one eight zero one nine six one. तो यहाँ पे जो है आपको इस नंबर पे कॉल करनी है। दोस्तों आप यहाँ पे कॉल कर सकते हैं मंडे टू सैटरडे एंड सुबह आठ बजे से रात आठ बजे के बीच में। दोस्तों यहाँ पे आपको इस नंबर पे कॉल जब आप करेंगे तो वहां पे आपको अपनी लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेनी है एंड उसके बाद जो है आपसे आपकी डिटेल्स पूछी जाएगी, जैसे कि आपका नाम, आपकी डेट ऑफ बर्थ, आपका एड्रेस, आपके फादर का नेम, ये सारी डिटेल्स आप जैसे ही उन्हें बताएंगे तो आपका पैन नंबर क्या है वो आपको बता दिया जाएगा। तो हंड्रेड परसेंट आपको आपका पैन नंबर मिल जाएगा। दोस्तों इस तरीके से आप अपना पैन नंबर यहाँ पे फाइंड कर सकते हैं। पैन नंबर मिलने के बाद जो है आप रीप्रिंट करवा सकते हैं अपने पैन कार्ड को। रीप्रिंट किस तरीके से किया जाता है उसके लिए हमने अलग से वीडियो बनाई हुई है, उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों जैसे ही आप रीप्रिंट के लिए अप्लाई करेंगे तो 15 डेज के अंदर अंदर आपका ओरिजिनल न्यू पैन कार्ड जो है आपके घर तक आपको रिसीव हो जाएगा। दोस्तों आई होप कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा आगे भी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.